इस चैनल को तुरंट सब्सक्राइब करें सबसे पहले विडियो पाने के लिए बेल आइकन भी दबाएं हेलो दोस्तो हमारी चैनल मौर्या फान एंड इस्टेडी पिक्चर में आपका स्वागत है आज हम आपके लिए सोया बीन की बड़ी की रेस्पी लेकर आई हूँ जो सेहत से भरपूर और काफी कुरकुरी और पांच मिनट में रेडी हो जाने वाली पकोड़े हैं अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, सेयर कीजिए और सब्सक्राइब भी कीजिए चलिए हम स्टार्ट करते हैं पांच मिनट में सोया बीन बड़ी मैंने लिये हैं पचास ग्राम सोया बड़ी, चार कप पानी, एक चमश नमक लिया है अब हम कढाई में चार कप पानी डालेंगे, उसमें एक शमश नमक डालेंगे और उसको उबलने देंगे दोस्तों जब पानी उबल जायेगा तब हम उसमें पचास ग्राम सोया बड़ी डालेंगे और उसको एक मिनट तक हम उसको उबा लेंगे जब सोयाबडी उबल के त्यार हो जाएगी तब हम उसको कटोरे में निकालेंगे और दो मिनट के लिए ठंडा होने देंगे जब सोयाबडी ठंडी हो जाएगी तो उसको हम हलका हलका दबा कर उसमें से पानी निकाल देंगे जब तक स्वयाबड़ी हमारी ठंडी हो रही है तब हम लैसुन और मिर्चा का पेश्ट त्यार कर लेते हैं हम लैसुन और मिर्चा का पेश्ट त्यार कर लिए हैं अब हम पकोड़े का पेश्ट त्यार कर लिए हैं मैंने लिये हैं एक चम्मש दई, तीन चम्मग बेसन और आदा चम्मच हलदी अब बारतन में लशुन मिर्चा का पेस्ट डालेंगे उसके बाद हम दो चम्मच बेसन डालेंगे इसको अच्छी तरह मिक्स करेंगे फिर उसके बाद हम उसमें सोया बिन की बड़ी डाल के उसको मिक्स करेंगे पेश्ट अभी हमको हलका लग रहा है इसलिए हम उसमें एक चम्मच बेसान और डालेंगे और उसके बाद हम उसमें हल्दी डालेंगे और उसको मिक्स करेंगे देखिए दोस्तो पेश्ट कितना अच्छा त्यार हो गया है हमको पेश्ट इसी तरह त्यार करना है अब हम पकोड़े चाड़ने के लिए कढ़ाई को गर्म करेंगे फिर जब कढ़ाई गर्म हो जाएगी तो उसमें रिफाइन कर तेल डालेंगे तेल को हम अच्छी तरह कर्म कर लेंगे और फिर उसमें हम पकोड़े का पेश्ट डालेंगे इसको हम धीरे धीरे चलाएंगे जिससे ये पकोड़ा बहुत कुरकुरा होगा देखिए अब हमारा पकोड़ा त्यार हो गया है यह कितना अच्छा दिख रहा है हम इसे बर्दन में निकाल लेंगे देखिए यह कितना सांदार पकोड़ा बन के त्यार हो गया है इस पकोड़े में थोड़ा सा भी तेल नहीं है इसको आप ऐसे ही सर्व कर सकते हैं या फिर सौस या ग्रीन चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं अगर आज आपको मेरी क्रिस्पी और सेहत मंद पकोड़ा पसंद आए तो लाइक कीजे सियर कीजे और मुझे कमेंट में बताइए कि यह पकोड़ा आपका कैसा बना धन्यवाद